इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बताएँ, रिपब्लिक भारत को सच दिखाने के लिए डराया जा रहा है। सच दिखाने से पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee बौखला गई हैं और रिपब्लिक भारत को, यानी कि आपके चैनल को mamata banerjee ने नोटिस भेज दिया है। कोलकाता पुलिस की तरफ से नोटिस जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि जो राजीव कुमार को धरने पर बैठे जाने की खबर दिखाई, यानी कि सच खबर दिखाई, उस पर जवाब मांगा है। रिपब्लिक भारत को नोटिस भेजा है कोलकाता पुलिस ने। कोलकाता पुलिस के एडिशनल सीपी की तरफ से नोटिस आया है और ऐसा लग रहा है कि रिपब्लिक भारत ने आशुतोष जो खबर दिखाई, mamata banerjee के अफसर धरने पर बैठे थे कि नहीं बैठे थे, mamata banerjee उनके साथ आकर धरने पर बैठी थी कि नहीं बैठी थी, ये सच दिखाने के लिए mamata banerjee की सरकार अब नोटिस भेज रही है।
बिल्कुल। और सुचारिता, गौर करने वाली बात होगी कि वो कहते हैं, कहावत है, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। देखिए, पूरे देश ने देखा क्या कुछ हुआ कोलकाता में, किस तरह से सीबीआई जो पूछताछ करने जा रही थी राजीव कुमार से, उस अधिकारी के साथ बैठकर धरना देती हैं, पॉलिटिकल ड्रामा करती हैं, पॉलिटिकल स्टंट करती हैं और पश्चिम बंगाल में पॉलिटिकल माइलेज लेने की कोशिश करती हैं।
बिल्कुल।
जब रिपब्लिक भारत यह खबर सच्चाई के साथ दिखा रहा होता है, तब उसके बाद से ममता सरकार, आपको बताएँ, पश्चिम बंगाल की पुलिस ने रिपब्लिक भारत को नोटिस भेजा है। हम बता देते हैं, रिपब्लिक भारत सच्चाई दिखाता है, दिखाता रहेगा और हम बिल्कुल खड़े हैं सच्चाई के साथ।
बिल्कुल सच दिखाने से डरता नहीं है रिपब्लिक भारत, और जो खबर थी उस खबर को वैसे ही दिखाया गया। क्या राजीव कुमार धरने पर नहीं बैठे थे? रवि और श्वेता हमारे साथ न्यूज रूम से हैं जुड़े हुए, उनके पास वो खत है जो रिपब्लिक भारत को भेजा गया। श्वेता बताएँ, इस खत में क्या लिखा गया है, किस तरह से रिपब्लिक भारत को धमकी दी गई?
बिल्कुल
बिल्कुल, अगर मैं खत की बात करूं, उस लेटर की बात करूं, जो नोटिस है वो इस वक्त हमारे पास है और इस नोटिस को आप देखिए, इसे लोकतंत्र कहते हैं क्या? अगर आप सच दिखाएं, अगर आप सवाल खड़ा करें तो आप नोटिस भेजें, आप जेल भेजने की धमकी दें। रिपब्लिक भारत ने इस पूरे मामले पर सवाल उठाए थे और सच और सिर्फ सच कहा था, तो ये नोटिस थमाया गया और ये सवाल किया गया है कि सरकार की पुलिस पुलिस विभाग की छवि को खराब करने की कोशिश मीडिया संस्थान की तरफ से की गई, जबकि हमने सिर्फ सिर्फ और सिर्फ सवाल पूछे थे। हमने ये पूछा था कि राजीव कुमार कहाँ हैं।
श्वेता, श्वेता, क्या हम इसको इस तरह से समझे, लगातार सीबीआई जो है नोटिस पर नोटिस भेज रही थी राजीव कुमार को तलब करने के लिए, उनको पेश होने के लिए, उनसे पूछताछ करने के लिए। जब इस नोटिस पर बात नहीं बनी, सीबीआई के नोटिस का सामना तो नहीं किया राजीव कुमार ने, लेकिन अब उन्होंने नोटिस भेजा है रिपब्लिक भारत को। क्या बौखला गई है ममता सरकार और उनके अधिकारी?
बिल्कुल बिल्कुल, अगर ये कहें कि भाई आपको समन किया जाता है, आपके अधिकारी को बुलाया जाता है तो धरने पर बैठते हैं, लेकिन हम जब खबर दिखाते हैं तो हमें धमकी दी जाती है। और, और आपको बताऊं,
दरअसल दरअसल रवि, ये बौखलाहट है सुचरिता और आशुतोष, ये बौखलाहट है mamata banerjee की, क्योंकि लगातार उनको जिस तरह से झटके पे झटके मिल रहे हैं और जैसे उनके पुलिस जो अधिकारी उनके साथ धरने में शामिल थे उनके ऊपर कल कार्रवाई की खबर सामने आई, उसके बाद बौखला गई mamata banerjee.
जी।
और अब जब रिपब्लिक भारत ने प्रमुखता से सच्चाई को दिखाया तो वो हमें ही धमकाने पर
रवि, उस नोटिस में क्या
ये ये
उतारू हो गई हैं। और ये वो
कुछ लिखा गया है,
ये
चिट्ठी
साफ तौर पर जरा
देखिए
है, ये देखिए,
साझा करें, बताएँ।
देखिए, ये ये वही नोटिस है जो भेजा गया है सरकार की तरफ से, बंगाल सरकार की तरफ से। और उन्होंने कहा है कि This is to bring to your notice that the news item was aired on your news channel on Saturday 2/2/19 to the effect that Sri Rajiv Kumar had been missing and absconding for the last 3 days.
ji.
सवाल ये है कि जब राजीव कुमार को सीबीआई बुलाती है तो उनको बचाने के लिए mamata banerjee पहुंचती हैं। हम ये सवाल करते हैं कि अगर राजीव कुमार निर्दोष हैं तो वो आए, रिपब्लिक भारत से बात करें, तो हमें ये कागज का टुकड़ा थमाकर
बिल्कुल बड़ी बात कह रहे हैं आप रवि।
बिल्कुल हमारे एडिटर के नाम से
आपने
धमकाने और डराने
ये
कहा राजीव
की कोशिश
चिट्ठी भेजी गई है, कार्रवाई की भी बात कही गई है हमारे एडिटर को।
कुमार अगर इतना सच कह रहे थे तो सीबीआई के सामने क्यों नहीं आए जो सच जानने के लिए उनसे मिलना चाहती थी?
और साफ तौर पर ये जो चिट्ठी है वो दिखाती है कि सच को छुपाने की कोशिश mamata banerjee कर रही हैं और हम जब सच दिखा रहे हैं तो उस पर वो सवाल खड़े कर रही हैं।
कितने बार नोटिस दिए गए, ये चीज भी रिपब्लिक भारत ने दिखाई कि किस तरह से उन्हें तलब किया गया था, लेकिन एक बार नहीं पेश हुए वो सीबीआई के सामने। जब सीबीआई की टीम कोलकाता पहुंची थी तब भी वो मिलने से बचते रहे, उल्टा जाकर धरने पर बैठ गए। यही तो खबर थी जो रिपब्लिक भारत ने दिखाई थी।
नहीं, सुचारिता, सुचारिता।
फिर अब क्यों डर, अब क्यों डर? क्योंकि सच दिखाया था रिपब्लिक भारत ने। हम अपने दर्शकों को बता दें, जिस खबर पर पश्चिम बंगाल पुलिस, पश्चिम बंगाल सरकार रिपब्लिक भारत को नोटिस भेज रही है और जिस तरह से डर दिखा रही है, वो खबर आपसे जुड़ी खबर थी। दिखाया गया किस तरह से पश्चिम बंगाल में खुद मुख्यमंत्री एक पुलिस कमिश्नर को बचाने के लिए धरने पर बैठ गई।
सुचारिता, हमारे साथ निधि और विकास भी जुड़ चुके हैं, हमारे दो संवाददाता, दो सहयोगी। निधि और विकास, आपको बताएँ, पहले तो सबसे पहले अपडेट कर दें कि कोलकाता पुलिस ने रिपब्लिक भारत को नोटिस भेजा है, जो हमने सच्चाई दिखाई थी किस तरह से पॉलिटिकल स्टंट, पॉलिटिकल ड्रामा कोलकाता में किया गया। राजीव कुमार से पूछताछ करने वाली थी सीबीआई, लेकिन वो पूछताछ में तो शामिल नहीं हुए, लेकिन mamata banerjee के संरक्षण में वो धरने पर बैठ गए। और अब उस धरने को जो हमने दिखाया, दर्शकों तक साझा किया, सच्चाई को पहुंचाया, उसको लेकर रिपब्लिक भारत को नोटिस भेजा गया है।
बौखला गई है पश्चिम बंगाल सरकार।
बौखला गई है mamata banerjee. निधि, विकास,
बिल्कुल, ये जो बौखलाहट है ये आज की बात नहीं है और रिपब्लिक भारत एक ऐसा चैनल है जो राष्ट्र के नाम है। जो हकीकत होगी वो सामने आएगी, न डरते हैं न कि न पीछे हटते हैं, और ऐसा ही रिपब्लिक भारत करता आया है। और इस पूरे घटनाक्रम में जो पॉलिटिकल ड्रामा पश्चिम बंगाल में देखा गया था, पश्चिम बंगाल एक तरफ था और पूरा देश एक तरफ था, और रिपब्लिक भारत ने प्रमुखता के साथ इस खबर को दिखाया था और सच को जनता तक पहुंचाया था। आशुतोष और सुचारिता, तो जो नोटिस दिया गया रिपब्लिक भारत को, जो चेताया गया रिपब्लिक भारत को, सच से पीछे नहीं हटने वाला रिपब्लिक भारत, क्योंकि सच का सरोकार जनता से है और सच सामने आएगा और वही होता आया है रिपब्लिक भारत की तरफ से।
बिल्कुल बिल्कुल। विकास, विकास, रिपब्लिक भारत कतई झुकने वाला नहीं है।
तो कोई भी नोटिस क्यों ना हो, हकीकत सामने।
हम खुले चुनौती देते हैं, रिपब्लिक भारत जो है नोटिस का जवाब तो देगा ही हम साथ ही, बिल्कुल, क्योंकि हमने सच्चाई दिखाई है सुचारिता,
और क्यों झुकेगा आशुतोष, क्यों झुकेगा, क्यों डरेगा, क्यों झुकेगा, क्यों डरेगा? हमने वो खबर दिखाई जो सब तस्वीरों में सामने थी, हमने कोई खबर अपने आप से नहीं चलाई। क्या लोगों ने वो तस्वीरें नहीं देखी आशुतोष जिसमें राजीव कुमार बैठे हुए थे धरने पर?
देश ने देखी,
ये देखिए, वो तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पर इस वक्त भी हैं। राजीव कुमार सीबीआई अफसरों के सामने नहीं पहुंचते हैं, राजीव कुमार बार बार सीबीआई के समन का जवाब नहीं देते हैं, लेकिन राजीव कुमार जब सीबीआई की टीम पहुंचती है तो वहां धरने पर बैठ जाते हैं और उनका साथ देने के लिए पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee आती हैं। ये वो खबर थी जो तस्वीरों द्वारा प्रमाणित थी। रिपब्लिक भारत ने वो दिखाया जो आपने अपने टेलीविजन स्क्रीन पर तस्वीरों के जरिए देखा।
बिल्कुल,
फिर इसमें डरने की, बिल्कुल आशुतोष,
और कैमरा कभी झूठ नहीं बोलता सुचारिता, पूरे देश ने देखा, ना सिर्फ राजीव कुमार बैठे थे, एडीजी बैठे थे, डीजी खुद शामिल थे।
बिल्कुल। और ये सर्विस रूल्स का उल्लंघन है। सरकार की तरफ से इन्हें ये कहा गया कि इनके सर्विस मेडल स्ट्रिप करे जाएंगे, यानी कि इनको जो भी सम्मान मिले हैं इनसे वापस लिए जाएंगे क्योंकि ये धरने पर थे और सीबीआई की टीम के सामने नहीं पहुंचे थे।
जी बिल्कुल
इस सबके बावजूद नोटिस रिपब्लिक भारत को आ रहा है। इससे बड़ा मजाक और क्या हो सकता है विकास?
और ये तो सच है, पूरे देश ने देखा, चेक शर्ट में राजीव कुमार बैठे थे उस धरने में, और ऐसी धमकी, ऐसी झुंझलाहट, ऐसी बौखलाहट, arnab goswami को धमकी। अगर है कोलकाता पुलिस में हिम्मत तो अरेस्ट करके दिखाएं arnab goswami को। arnab goswami सच दिखाते हैं, रिपब्लिक भारत सच दिखाता है, और उस सच को पूरे देश ने देखा था किस तरह से mamata banerjee के साथ धरने पर चेक शर्ट में राजीव कुमार दिखे थे। क्या ऐसी धमकियों से रिपब्लिक भारत डरता है? ऐसी तमाम धमकियां मिलती हैं, लेकिन हम सच दिखाते हैं, सच के सिवा कुछ नहीं दिखाते हैं।
बिल्कुल, और आप जब बता रहे हैं तो हम वो तस्वीरें भी दिखा रहे हैं विकास।
जी बिल्कुल, वो तस्वीरें आप देखिए, चेक शर्ट में राजीव कुमार बैठे हैं, चेहरे पर मुस्कान है। उन्हें लगता था mamata banerjee बचा लेंगी, लेकिन धरने पर वो शामिल हुए और अधिकारी शामिल हुए, और उसके बाद ही गृह मंत्रालय ने उन पर कार्रवाई की है, जिसके बाद गृह मंत्रालय ने तो एडवाइजरी का भी मन बना लिया कि सभी राज्यों को भेजा जाए।
बिल्कुल, और ये पूरी जो धरना पॉलिटिक्स की गई थी उसमें mamata banerjee को लग रहा था वो अपने अधिकारी को बचा लेंगी, लेकिन फिर जब कोर्ट से फटकार लगी, कोर्ट ने क्या कहा कि राजीव कुमार को पेश होना होगा सीबीआई के सामने, राजीव कुमार को सीबीआई के सवालों का जवाब देना होगा, तब जाकर ये पूरा धरना पॉलिटिक्स भी
लेकिन एक बात साफ कर देता हूं, कोलकाता पुलिस ऐसी कितनी भी आप धमकियां दीजिए, जी।
बिल्कुल बिल्कुल।
आशुतोष खत्म हुआ था, वरना तो ये धरने पर बैठी रहती न जाने कब तक।
और सबसे सबसे बड़ी बात यह सुचारिता समझने वाली है कि सीबीआई जो है वो कोर्ट के आदेश पर गई थी राजीव कुमार से पूछताछ करने के लिए, कोर्ट के आदेश पर जाती है, बावजूद उनको काम नहीं करने दिया जाता है।
और वो पेपर्स भी हमने दिखाए थे।
पेपर्स भी हमने दिखाए थे, रिपब्लिक भारत ने एक एक रिपोर्ट पहुंचाई है, पेपर्स समेत डॉक्यूमेंट्स के साथ पहुंचाई है। और दूसरी चीज कि फिर से कोर्ट ने झटका दिया, बोला कि राजीव कुमार को पेश होना होगा।
जब हमने सब सच दिखा दिया उसके बावजूद हमें नोटिस दिया, दिया गया, लेकिन हम आपको बताएँ रिपब्लिक भारत arnab goswami तैयार हैं बिल्कुल पलटवार करने के लिए, इसमें बिल्कुल पीछे नहीं हटेंगे और बल्कि जरूरत पड़ी तो कोलकाता पूरी टीम पहुंच जाएगी।
बिल्कुल। रिपब्लिक भारत तैयार है, arnab goswami तैयार हैं। वो खुलकर कहते हैं कि हम खबर दिखाएंगे, सच्ची खबर दिखाएंगे और हम खबर दिखाने से डरते नहीं हैं। ये सीधा सीधा संदेश पश्चिम बंगाल पुलिस और पश्चिम बंगाल सरकार को है, जो डराने की कोशिश कर रही है, जो इस तरह से चिट्ठी भेजकर चाह रही है कि हम घबरा जाएं, लेकिन arnab goswami घबराने वाले नहीं हैं और ना ही रिपब्लिक भारत की टीम घबराती है। हम खुलकर कहते हैं कि जो सच हम तब दिखा रहे थे वो हम आज भी दिखाएंगे।
बिल्कुल, निधि हमारे साथ जुड़ी हुई है, हमारे संवाददाता निधि। दो तारीख को हमने पूरी सच्चाई के साथ पूरी रिपोर्ट देशवासियों के सामने रखी थी, एक एक खबर हम पहुंचा रहे थे कोलकाता में किस तरह से पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए पॉलिटिकल ड्रामा किया जा रहा है। हमें नोटिस भेजा गया और हम न्यूज रूम का रुख करते हैं, हमारे साथ रवि और हमारे सहयोगी श्वेता जुड़ी हुई हैं। श्वेता, आगे भी हम बता रहे हैं एक एक रिपोर्ट हम सच्चाई के साथ पूरी रिपोर्टिंग करेंगे। रिपब्लिक भारत सच दिखाता रहेगा, झुकेगा नहीं।
आशुतोष, बिल्कुल रिपब्लिक भारत सच दिखाता ही है और यही सच सच शायद mamata banerjee को चुभ गया है, क्योंकि अगर देखिए mamata banerjee के खिलाफ कोई किताब लिख दे तो जेल, कार्टून बनाए तो जेल, भाषण दे तो जेल, रैली करे तो उसको मना, उसको लैंड नहीं करने देंगे।
बिल्कुल।
और रिपब्लिक भारत अगर खबर दिखाए, सच दिखाए तो ये नोटिस और जेल भेजने की धमकी।
बिल्कुल।
अगर ये लोकतंत्र है और इसी डेमोक्रेसी को बचाने के लिए बड़े-बड़े अक्षरों में ये लिखा था mamata banerjee ने धरने प्रदर्शन पे कि सेफ डेमोक्रेसी, तो ऐसी डेमोक्रेसी पर क्या कोई सवाल उठाएगा? वो लोग जो कहते थे कि मीडिया पर पाबंदी लगाई जा रही है, इमरजेंसी का दौर है, वो क्या बताएंगे कि बंगाल के अंदर ये कौन सी इमरजेंसी है कि आप जब कुछ कहते हैं तो इस तरह के नोटिस थमाकर आपको डराने की कोशिश की जाती है।
कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस का नाम दे देती है ममता बनर्जी, जब उनके अधिकारी को तलब किया जाता है और उनके अधिकारी कहाँ है?
बड़ी बात है कि रिपब्लिक भारत डरने वाला नहीं है, क्योंकि जब से हम आए हैं तब से हमने वादा किया अपने दर्शकों से कि हम सच सामने रखेंगे, सिर्फ सच सामने रखेंगे, और फिर चाहे ऐसी
वो तो पश्चिम बंगाल सरकार में पुलिस कमिश्नर है। अगर पुलिस कमिश्नर को तलब किया जाता है तो खुद धरने पर आती है बचाने के लिए और फिर उसे कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस कहती हैं।
संविधान के खिलाफ तो खुद mamata banerjee काम कर रही हैं।
दर्जनों चिट्ठियां हमारे पास क्यों ना आ जाएं, सच को नहीं छुपाएंगे, जो सच है वो जरूर सामने आएगा।
हम जब सच दिखा रहे हैं, हमें अपना काम नहीं करने दिया जा रहा है, रिपब्लिक भारत को अपना काम नहीं करने दिया जा रहा है, हमें नोटिस भिजवाया जाता है, लेकिन क्या हम इससे रुक जाएंगे?
और जिस तरह से हम आपको बता रहे हैं, हमारे एडिटर के नाम से, हमारे चैनल के नाम से ये चिट्ठी आई है और उसमें धमकी दी गई है,
रवि,
तो गिरफ्तारी का डर नहीं है, क्योंकि हमारा काम है कि हम सच दिखाएं और उससे हम पीछे कभी नहीं हटेंगे, फिर चाहे कितनी ऐसी चिट्ठियां क्यों ना आए। रवि,
बिल्कुल बिल्कुल आशुतोष, आ, मैं आपकी आवाज नहीं सुन पाया, लेकिन इतना जरूर है कि रिपब्लिक भारत तैयार है।
आइए आप तथ्यों के साथ आइए, हम भी फैक्ट्स के साथ आते हैं। हमने क्या दिखाया, क्या सवाल पूछे, और हम इस बात के लिए तैयार हैं जो भी सवाल होंगे उसका जवाब मुकम्मल दिया जाएगा। और अगर वाकई में हिम्मत है तो आए और कार्रवाई करके दिखाएं, क्योंकि खबरें नहीं रुकेंगी, सच नहीं रुकेगा।
बिल्कुल रवि, श्वेता, यहाँ आशुतोष, मैं और साथ ही विकास, निधि, हम सब रिपब्लिक भारत की टीम है, arnab goswami की टीम है। और जिस तरह से हमने वो खबर दिखाई थी, हम क्यों डरेंगे आशुतोष? हमने वो दिखाया जो सच था, हमने क्या वो नहीं दिखाया जो उस दिन घटित था?
बिल्कुल
मैं तो उस दिन प्रयागराज में थी, वहां पर लोग, वहां पर लोग कह रहे थे कि mamata banerjee क्यों सब कुछ छोड़कर अपना काम यहां पर आ गई हैं, यहां पर अपने पुलिस कमिश्नर को बचाने के लिए धरने पर बैठ गई हैं, यह भी कहा जा रहा था।
बिल्कुल बिल्कुल सुचरिता, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। निधि का हम रुख कर लेते हैं। निधि, इससे हम ये माने अगर mamata banerjee बौखला गई, उनकी सरकार बौखला गई है, उनके अधिकारी बौखला गए हैं, हमें सच दिखाने से रोकने की कोशिश की जा रही है, इसका मतलब हम सही काम कर रहे हैं। तीर बिल्कुल निशाने पर है। निधि,
बिल्कुल, mamata banerjee ने, आशुतोष और सुचारिता, mamata banerjee ने अपने चिर परिचित अंदाज में अपनी दीदीगिरी कल भी दिखाई थी, आज भी दिखा रही हैं, धमका रही हैं, नोटिस दे रही है। लेकिन रिपब्लिक भारत चूंकि प्रमाणों के साथ आता है, हकीकत को जनता तक पहुंचाता है, क्योंकि हमारा सरोकार राष्ट्र से है, हमारा सरोकार उन लोगों से है जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जिनको हमारी खबर पर, हमारी, हमारी जो खबर रिपब्लिक भारत दिखाता है उस पर पूर्ण विश्वास है और उस हर खबर को हम दिखाते रहेंगे। घबराते वो लोग हैं जो सच से पीछे हटते हैं, घबराते वो लोग हैं जिनको सच समझ में नहीं आता है। और mamata banerjee कहती है कि भाई देश और सरकार जो है देश के लोकतांत्रिक मूल्यों पर हमला करती है, तो फिर जो mamata banerjee करती है वो क्या होता है, उसको कैसे परिभाषित करेंगी?
बिल्कुल।
रिपब्लिक भारत जो दिखा रहा था, जो दिखा रहा है, कल भी दिखाएगा प्रमाणों के साथ, हकीकत के साथ, क्योंकि हमारा सरोकार जनता से है, जिसका विश्वास लेकर रिपब्लिक भारत आगे बढ़ रहा है और पीछे हटने वाला नहीं है।
बिल्कुल निधि,
आशुतोष और सुचारिता।
बिल्कुल सच दिखाने में रिपब्लिक भारत कभी पीछे नहीं होगा। सुचारिता, arnab goswami के खिलाफ नोटिस भेजा गया है।
बिल्कुल, और देखिए arnab goswami क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मैं डरता नहीं हूं और मैं जानती हूं कि arnab goswami खुद आकर भी इस खबर पर बोलेंगे, क्योंकि हम arnab goswami की टीम है। और जैसा रिपब्लिक भारत कहता है कि जो खबर हम दिखाते हैं हम तो प्रमाण के साथ दिखाते हैं, हम कोई खबर हवा में नहीं दिखाते हैं। जो तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पर हैं वो तो सच प्रमाणित कर रही हैं, फिर क्यों नोटिस, फिर किस बात का डर और हमें क्या डराने की कोशिश की जा रही है आशुतोष?
जब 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 सीबीआई की टीम राजीव कुमार को ढूंढने गई थी तब वो क्यों नहीं मिले, वो कहां गायब थे, वो उनका अता पता नहीं था, कोलकाता पुलिस उन्हें ढूंढ नहीं पा रही थी।
बिल्कुल, और कितनी बार उन्हें तलब किया गया, कोई जवाब नहीं, ना वो पहुंचे।
तमाम जो देश के बड़े नेता हैं उन्होंने भी ट्वीट किया था कि कोलकाता पुलिस अपने कमिश्नर को ढूंढो।
विकास, जिस पुलिस कमिश्नर को ढूंढ रही थी सीबीआई, वो खुद धरने पर जाकर बैठ गए, उनका कहीं अता पता नहीं, लेकिन उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। हम खबर दिखाते हैं तो हमें डराने की कोशिश, रिपब्लिक भारत को डराने की कोशिश।
देखिए सुचारिता, arnab goswami का हथौड़ा पड़ता है तो जोर से पड़ता है और सच का यह हथौड़ा है। पूरी दुनिया ने देखा, देश ने देखा, चेक शर्ट में धरने पर राजीव कुमार बैठे थे, इसके बाद में कोई जवाब नहीं रह जाता। लेकिन ये बौखलाहट है। हमारे साथ देश रतन जी हैं जो कि राजनीतिक विश्लेषक हैं। देश रतन जी, mamata banerjee, कोलकाता पुलिस ने नोटिस भेजा है हमें और कहा है कि आपने छवि खराब की, तो पूरी दुनिया ने देखा चेक शर्ट में बैठे थे, आपने भी देखा था।
देखिए, छवि खराब करी तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन आपका चैनल अकेला नहीं था, वो तो दुनिया भर में सारे चैनलों ने दिखाया।
नहीं, वो हमें डराने की कोशिश कर रहे हैं और हम सच को दिखाते हैं निडर होकर,
क्योंकि हमने प्रमुखता के साथ यह खबर उठाई, हमने दिखाया।
देखिए, इसमें तो डरने की तो बात ही नहीं है। अगर सरकारी कर्मचारी धरने में बैठने लगे तो देश कैसे चलेगा, और उनके खिलाफ सख्त से सख्त
सबसे पहले हमने ये खबर दिखाई थी, सबसे पहले लोगों को बताया था कि राजीव कुमार धरने पर हैं, वो सरकार के धरने में शामिल हैं।
ये और बहुत ज़रूरी था दिखाना, दुनिया को ये दिखाना कि अगर सरकारी कर्मचारी किसी पार्टी का हिस्सा बन जाए तो मेरे ख्याल से देश नहीं चलता ना राज्य चल सकता है। तो इस पे तो
ये झुंझलाहट है, बौखलाहट है।
कोलकाता की पुलिस, कोलकाता की पुलिस कोलकाता के लोगों के लिए काम करती है, पश्चिम बंगाल के लिए काम करती है या फिर किसी पार्टी के लिए?
ये बौखलाहट है और ये इनके खिलाफ तो सख्त कार्रवाई होगी, क्योंकि इन्होंने जो इनके सिविल सर्विसेज के कंडक्ट रूल्स हैं उनका भी उल्लंघन किया है, घोर उल्लंघन किया है।
कमिश्नर जो है वो किसी पार्टी के लिए काम कर रहे थे, धरने में शामिल हो रहे थे, लोगों की तो छोड़ दीजिए, वो तो पुलिस वहां चिटफंड लोगों को जो पीड़ित है उनको तक डराती है।
यही परेशानी है। तो पहले तो आप सीबीआई का आना बंद कर दीजिए अपने यहाँ, और जो पुराने केस है जिसमें जांच पड़ताल हो रही है उसमें सीबीआई के लोगों को बंद कर दीजिए, मतलब थाने में बैठा दीजिए। ऐसे देश नहीं चलता।
और हम तो ये कह रहे हैं कि आप आइए है हिम्मत तो arnab goswami को गिरफ्तार कीजिए, इतनी हिम्मत तो दिखाइए।
नहीं, आइए करके दिखाइए ना, हम भी तो देखें कि आप में कितना दम है। और राष्ट्र आपके खिलाफ खड़ा है, अभी भी खड़ा है, तब सड़कों पे उतर के आ जाएगा।
जी। और हमने देखा था, हम तो अयोध्या में थे उस वक्त, लोग कह रहे थे कि दरअसल हो क्या रहा है, ये अधिकारी किस तरीके के हैं। हालांकि इसके बाद सरकार ने इसका संज्ञान लिया।
बिल्कुल
देश रतन जी, इस तरीके की कोशिश करके क्या लगता है सच की आवाज दबाएंगे ये?
विकास, आपने जो कहा कि मैं, आप अयोध्या में थे, विकास आपने कहा आप अयोध्या में थे, मैं उस वक्त प्रयागराज में थी और हमेशा की तरह बड़ी खबरों पर हम काम कर रहे थे और वहां पर जब लोगों से हमने बात की, क्योंकि ये खबर उस वक्त आई थी, उस वक्त भी वहां पर लोग प्रयागराज में, अयोध्या में और यहां पर दिल्ली में, नोएडा में, हर जगह लोग कह रहे थे कि mamata banerjee अपने पूरे राज्य का काम धाम छोड़कर एक पुलिस अफसर को बचाने के लिए क्यों चली गई हैं।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं हो सकता। अगर इस तरह का दबाव डालेंगे तो सच बाहर आएगा और भी सच बाहर आएंगे।
और अब ऐसा लग रहा है कि किसी पर जोर नहीं चल रहा तो रिपब्लिक भारत को डराने की कोशिश, क्योंकि हम वो खबर दिखा रहे थे, क्योंकि हम वो सच दिखा रहे थे जो तस्वीरों के जरिए प्रमाणित होता है। इस वक्त भी टेलीविजन स्क्रीन पर हमारे दर्शक देख सकते हैं वो तस्वीरें जो दो तारीख को रिपब्लिक भारत दिखा रहा था, जो जिनको किसी प्रमाण की जरूरत नहीं है आशुतोष।
और सबसे बड़ी बात यह है कि कोलकाता पुलिस कमिश्नर के घर खुद मुख्यमंत्री जाती हैं उनको लेने, उनसे मिलने, गौर करने वाली, और देश ने इस खबर को देखा था, नहीं मिलते।
बिल्कुल सीबीआई को टीम को नहीं मिलते हैं वो, लेकिन मुख्यमंत्री को पता है वो कहां है और आपस में मीटिंग कर रहे हैं।
और हमने यह तस्वीर दिखाई थी, देश तक पहुंचाया, हमने रिपोर्टिंग की, सच दिखाया, तो सच दिखाने से बौखला गई हैं, तिलमिला गई हैं, और इसी का नतीजा है कि नोटिस भेजा है।
और।